नमस्कार, आप सभी का TV20 NEWS में स्वागत है। इस बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आइए रुख करते हैं आज की सुर्खियों की तरफ।
लॉकडाउन में मुख्य सचिव के निर्देश के अनुसार रेस्टोरेंट, मॉल, हवाई यात्रा, हॉस्पिटैलिटी सेवाओं व रेलवे के प्रवासी मजदूरों के अनुमन्य के अतिरिक्त प्रतिबंधित यथावत रहेंगे। जिलाधिकारी ने बताया कि जनपद में चाय रेस्टोरेंट की दुकान नहीं खुलेगी, सिर्फ मिठाई की दुकानें सुबह दस बजे से शाम छः बजे तक खुल सकती हैं, लेकिन कोई भी दुकानों पर खा नहीं सकता। ग्राहक अपने घरों पर लेकर जा सकते हैं। क्या कुछ कहा जिलाधिकारी ने, आइए आपको सुनवाते हैं।
लॉकडाउन में मुख्य सचिव महोदय के भी निर्देश प्राप्त हो गए हैं। उन्होंने जो पाबंदियां रेस्टोरेंट, मॉल, हवाई जहाज के परिचालन, रेलवे के प्रवासी श्रमिकों के अनुमन्य के अतिरिक्त प्रतिबंध या हॉस्पिटैलिटी सर्विसेज के प्रतिबंध पर वो यथावत अभी भी रखी हुई हैं, वो यथावत रहेंगे। दुकान खोलने के विषय में उन्होंने जिलाधिकारियों पर छोड़ दिया है कि वो दुकानें खोली जा सकती हैं, जिलाधिकारी इसको कैसे विनियमन करेंगे उस पर वो विचार कर सकते हैं। ऑलरेडी कई दिन पहले से हमारे यहाँ अधिकांश दुकानें खुली हैं। हॉस्पिटैलिटी की दुकानें अभी भी नहीं खुलेंगी, अर्थात चाय की दुकान नहीं खुलेगी क्योंकि उसमें सर्विस हॉस्पिटैलिटी है। रेस्टोरेंट नहीं खुलेंगे, एकल रेस्टोरेंट भी नहीं खुलेंगे। जो दुकानें अभी तक खुल रही हैं, जिस डेट में खुल रही हैं, उनका जो भी क्रम है उसको यथावत रखते हुए सिर्फ मिठाई की दुकानों को और इसमें हम ऐड कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं खुलने के लिए। छः दिन खुल सकती हैं, दस बजे से लेकर के शाम छः बजे तक। लेकिन शर्त यह है, जो शासन के शर्त में भी है, कि दुकानदार मौके पर कोई खाने के लिए सर्विस नहीं करेगा मिठाई को। जैसे जलेबी छान रहा है और वहीं खिलाने लगे, मिठाई दे रहा है वहीं खाने लगे, खिलाने लगे, ये नहीं होगा। कोई आकर के वहाँ से क्रय करके अपने घर लेके जा सकता है। ये व्यवस्था शासन के निर्देश में भी है। उस स्तर तक हम मिठाई की दुकानों को भी हम अनुमति दे रहे हैं।